तो आज की वीडियो में हम कुछ बनाएंगे नहीं बल्कि मैं ऑर्गनाइज करने वाली हो अपनी क्राफ्ट सब्लाइज और साथ साथ मैं आप लोगों को दिखा चलूंगे कि मेरे पास कौन सी क्राफ्ट सब्लाइज है तो यह वीडियो कोई बहुत थी फैंसी नहीं होने वा पास है जो मैंने लोकल मार्केट से खर दी है थोड़ी बहुत मैंने ऑनलाइन कर दी है वह उन्हीं चीजों कालेशन मेरे पास है और जो कुछ आपको आपको अपनी सारे क्राफ्ट सब्लाइज को और नाइस करूंगी तो बिना किस दिर की चलूंगे को साथ करते हैं तो यह नीचे रखते हैं क्योंकि इसके साइज सबसे बड़ा है उसके बाद इस तरह के शारी के डिब्बे में मैं बहुत सरी चीज़ें अर्गनाइज करते हूं ता कि मुझे असानी हो वापस से इन्हें लेने में तो इस एक पड़ियो दिब्बे में मेरे पास है ओएचपी मैं अस यहां पर रखते हूं उसके बाद यहां मेरे पास कुछ ड्रॉइफ कॉपी है तो इसमें बस एक ड्रॉइफ कपी मेरी है जिसमें hitting बनाइए इस सारी है मैरा भाई मुझे हर साल देता है अपने क्लास होने के बाद क्यूंकि इसमें पेपर होते हैं ने यहां मैंने उ प्रेट बॉक्स लगती हो उसके बाद यहां पे मेरे पास यह एक पेपर है तो यह A4 से बढ़ा है और A3 से छोटा है इसकी एक्ट्वल साइज मुझे ने पता है लेकिन यह पेपर मेरा फेर्विट है मैंने इसे ऑनलाइन किसी स्टोर से लिया था उसके बाद यहां पे मेरे इसे बाद मेरे पास कुछ यहां पे और बॉक्स तो ऐसे बॉक्स में रखते हूं जो भी मुझे मिलती है मैं कुछ अलग से बॉक्स कर देने जाते हूं तो यहां पे एक चौक्ट का बॉक्स है इसमें मैं मैंने फॉल स्टीकर्स रखा है और कुछ चोटे साइज वाले कोल्डन में है और सिल्वर में मेरे कार्ड स्टॉक स्टी शीट तो इसे भी मैं मतलब जो डिबर छोटा होता है उसे उपर और जो बड़ा होता है उसे नीचे रखते हूं यहां मेरे पास एक और चौक्ट का बॉक्स है तो इसमें मैंने यहां पे कुछ लेस और फेक है और यह कुछ फेक फ्लाव रहा है और और भी कुछ थोड़ी बहुत बची होई लेसस है तो उसे भी मैं इस बॉक्स में और्गनाजर के रख दोंगी सब कुछ रखने के बाद यह नीचे बाद शल्फ में रखा है उपर क्योंकि यह स्पेस नहीं था थोड़ा कम था उसक इसके बाद मेरे पास तीन प्रिंटेट टेपर यह रहा है और उडर करना है तो इसलिए मैं अभी नहीं कर रहा है उसके बाद मेरे पास यह पुरानी एक अलबाम है मेरी 10 घृक्तिक की टूर की फिर कि एक और बॉक्स है तो इसमें मैं सारे अपने हैंडमेट कार्ड रखती हूँ एक्चुली जो भी कार्ड्स में बनाती हूँ वो किसने किसे को दे रहती हूँ तो कुछ ही मेरे पास बचे हूँ है और ठोड़े बहुत और चीज़े हैं जो मैं सभलकर रखने चाहती हूँ इसलिए मैंने इसे भी एक बॉक्स में रख रखा है उसके बाद यहां पर मेरे पास इतने सारे राइटिंग पैट्स हैं क्योंकि मुझे कुछ ना कुछ बनाने के लिए काम पड़ रहता है फिर मेरे पास है ठीर सारी डारिया इसमें कुछ कुछ डारिया ऐसी है जो बिल्क चुटा सा एक चमच का भी यूज़ का है और मतलब इतनी चारी चीज़ है कि मैं हर एक चीज़ को पर्टिकुलरी आपको बता आनी पार हूं क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और मेरी तबयत भी ने ठीक है आपको आवास समाझ में आ रहा होगा तो इसलिए मैं जिए जिए करके इसमें रखने हूं सारी चीज़े और मुझे चोड भी लगता रहा है फिर यह मेरे पास कुछ पेंट कलर्स है इसमें हर टाइप का पेंट कर रहा है एग्रेलिक और ग्लास पेंट सबकेरा उसके बाद यह कुछ बॉक्सेस हैं जिसमें अलग-अलग टाप क पेंट और कलर पेंट सी अब अगयरा है मेरे पास कुछ फैंसी पेंट सखने का भी मुझे शॉक है सब कुछ मैंने इस तरह से रख लिया पूरा हर एक चीज़ दिखाना बहुत पॉसिबल नहीं था वीडियो में इसलिए मैंने इस तरह से रखा है थैंक यू सो मच फॉर व